जाहें दोस्तों और आज हम लोग क्या कर रहे हैं कि पार्ट फॉर जो ट्रिनोमेट्रिक का सीरीज चल रहा है उसका पार्ट फॉर ले करके आये हैं अब आपको बता दें कि जो एक्षरसाइज था उसको खतम कर दिये यह यहीं कि पूरा का पूरा क्लियर हो गया अब हम लोग याद नहीं है तो आप्सक्राइब करना पड़ेगा तब जाकर मैंस को सॉल्व कर पाएंगे ठीक है तो चलिए हम लोग करते हैं वैल्यू को सीखते हैं कि कैसे आसानिस निकाल सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं कि आई यह वह क्या करते हैं कि हम लोग देखते हैं ठीटा जो है जो भी साइन ठीटा थर्टी डिग्री फॉर्टी फाइब डिग्री नाइटी डिग्री का वेल्यू कितना आसानिस निकाल सकते हैं और आप इसको नोट भी करिए और समझेगा भी कि कैसे असानिस निकाल सकते हैं याद करने से अच्छा कि आप उसको समझ लीजिए अगर आप समझ गया है तब कोई भी वेल्यू असानिस से निकाल पाएंगे और समझ भी जाएंगे अगर कोई आपसे पूछ दे कि कॉस्ट फ च्छे ट्यूमेटिक रेशियो होता है यह आपको पता है पहले ही बता चुके हैं हम आपको और इदा जो है यह 0, 30, 45, 60, 90 अब दिग्री जो होता है 90 जो डिग्री है वहां तक नहीं होता है उसके आगे भी होता है लेकिन अभी हम लोग क्लाश 10 के बैसिस पर पाढ़ तो हम वैल्य निकल गया आप असानी सब देखिएगा समझ में आ जाएगा फोर आया सब को क्या करेंगे फोर से डिवाइड कर देंगे ठीक है तो यहां पर क्या होगा खंट उनो यहां से आप काटेंगे हैिजै Rodск क्रार नहीं रह जाए है रहा जाए है यहां पे पॉइंटवाले डिस्मिल नहीं लिख division तो साइन सिस्टी लिग दी है अब असानी से देखेंगे लाष्ट वाला भी क्या हो जागा यह कट गया बज गया वन रूट वन का वेल्यू क्या होता है तो आप देख लिए कि कि इसका वेल्यू चाइन सब्सक्रानि निकल लिए अब क्यास क्या होता है तो जर्ण लों पहले लिख देंगे पहले वालो को लास्ट में पहले लीग लिए को लीट क्या हो जाएक पीछे से प्लेट देंगे तो उसका क्या आजागा रूट फिर यहां पे वन बाइट रूट टू यह वाला जागा वन बाइट टू अश्का जागा जीरो अब समझ नहीं रहे होंगे कि कैसे लिग दिया उठा गया अचानल मतलब कि साइन जो है को साइन का अपोजित हो जाता ञिए तो पीछे वाला याग्या घांट धी हो गया जागा Tucson 110 सट का जिएरो घोता अब कंस्विंद क्या देखिये जिय से पृट तो क्या हो घृट टाके अब का फिर होगे तो साइन और दिवाइड करते तो जीरो भाइड क्या होगा अब एडी घट से बोंब्स की जार मिल grazing दोनों को one is 3 by one को कोई मतलब नहीं है क्योंकि हर नम्बर के नीचे क्या होता है अब क्या करें यहां पर one by zero तो one by zero को पता कि किसी सब्सक्राइब तो इसके नहीं कर सकते हैं चलिए बात है कोट का वालू क्या हो जाएगा तो क्या हो जाता है जिस तरह से साइट जो था कॉस का वैल्यू निकालने के लिए उत्तरदायी था यहना कि इसका परणे क्लार का स भी यह तो धेंगे तो कॉट हो जाएगा ठीक है लि 1 1 4 2-0 10 को अगरुंप देंगे तो two रहए जाएगा को प्लिट paarट तरी नीचे ही जघा यहां पर तो यहां पर भी कॉलट देंगे तो सीगत हगे यहां पर पलर यहां से दिए द्रह झों-ट टो अनुँगों क्या होगा रूट 2 by 1 यहां पर दो यहां पर पलट जाएंगे तो यहां पर जागा जो जीरो को यह टो हाटाल सब्सक्राइब सब्सक्राइब हो जागा जिरू को जब पलटे हैं तो जो जागा जिरो पलटे तो यह क्या जया था में रिखते लिख दियें अगर को डॉट होगा तो अब नों में बता दीजिए अब इसका क्या करें सब्सक्राइब यहां पर आप तहरी तो इस तरह से आप क्या समझ गए इस तरह से आप कोई भी ठीटा का जो सकते हैं एक वैलिव निकालने के बाद यह कैसे निकालना था मैंने आपको अच्छे से बताया अगर नहीं समझ में बताइए और चलिए अब लोगों ने देख लिया है अब बात और बता दे कि अभी जितना भी हम से लाएं वह सारा इंग्लिस में हैं अगर हिंदी मिडियम का जो आएगा तो हमा को पहले ही नोटिफिकेशन दे दें कि हिंदी मिडियम के लिए भी एक स्रीज चला देंगे टिक्नोमेटर का ताकि हिंद आपको हिंदी मिडियम और इंग्लिस मिडियम वाले बच्चों को समझ में आ सके बड़ कुछ-कुछ वर्ड आपको प्रॉब्लम करता होगा तो इसके लिए हम एक नया सरीज फिर से लेकर आएंगे जो कि हिंदी में सिर्फ टोटल हिंदी में ही रहेगा चली सॉल्व करते ह से असदिकर और नंबर सिक्स लिए अब ट्र garments राइंगल दिआ है जिसमें छिसमें 200 डिशक चुकुल आ पूंच रहा है ये दिया हुआ हे या बी कितना दिया हुआ हमारा अब और और अब अंटिम लोगों क्या होँा हुआ है अब का थिए ऐогन दिःति घ्रीं' तो रहुता है तो यह क्या करेंगे इसको पी बोलते हैं पर्पेंडिकुलर लिए दिगरी सब्सक्राइब और अर लागनी किंद शुर्ण होता है तो अभी हम बता चुक्त है न अब क्या लके smash a टो852 U 1 by root 3 और यहां पर क्या करेंग एबी कितना है तो AB है आपका 5 cm और BCM को नहीं पता तो BC क्या हो जागा cross multiply के लिए तो BC equal to क्या निकल गया आपका 5 root 3 meter यानि कि आपका ये BC का value मिल गया अब क्या पूछा गया हम लोग से AC क्या तो AC क्या हो जागा या तो आप पैथेगोर्स से निकाल दीजिए या तो फिर आप वैसे करिए sin theta ब्राव क्या हो जाएगा P by H होता है तो sin theta नहीं कि sin 30 degree हा ना P कितना तो P है आपका AB और H कितना यह है आपका AC तो sin 30 का value क्या होता है अभी टेबल में आप देख लेंगे क्योंकि आप not कर लिए होंगे समझदार है आप 1 by 2 हो जाता है इसका value AB क्या हो गया AB का value जो है वह दिया दिया है 5 AC हमको निकालने के लिए बोला गया तो AC क्रॉस मुल्टिप्लाइब कीजिए तो AC क्या जाएगा 5 तो 10 cm यानि कि AC भी निकल गया और आपका BC भी निकल गया तो उमेद यह कि आपको अच्छे समझ में आया होगा और अगर नहीं समझ में तो फिल वहीं बात कमेंट बॉक्स में बताईए तब तक के लिए आगे बढ़ते हैं अभी खत्म नहीं हुआ अब आएए हम लोग जांपर नुबर 7 को बनाते हैं तक जांपर नुबर 7 पुरा हलवा है मतलब खाने वाला हलवा नहीं है बहुत इसी है अब समझे बहुत ही आसानी समझ में आ जाएगा यह जो ट्रेंगल दिया है PQR कोश्चन में बोल दिया कि क्यू जो है वह 90 डिग्र लगे है हैंना राइड और बहुत लेक्री नहीं है पुछ रहा है अंगल P RQ यानि की PR १क्स को उपिर यह कितना हो ठीक है तो बहुत ही आसाने समझने के लिए सबसे पहले बात आप देख लिए कि यह क्या है है यह जानता है यह घ्र होता है साइन ठीटा में ह рокोसाइकंवें होता है क्या होगता है क्या है साइन ठीटा इकोल दूब इस कितना तो टो यह की लिग थैएपक को water q ठीक है इस तरह से आप देख लें तो किया जागा साइन ठीटा इक्वल टू थी कि इसको अबर काड़ दे तो क्या जाएन एक्वल टू वन भाय तू निकल गया आपको पहले से पता है कि साइन रहे ही जिसका वैल you उसका होता है तो साइंड थर्टी का होता है तो साइंड थर्टी डिग्री का हो जाता तो दोनों का अगर युकौल हो गए तो ठीटा कितना हो जाएगा थीटा हो गया आपका तो तीसरा क्या हो जाएगा 90-theta यानिकि 30 डिगरी तो किसी डिगरी तो पी आर क्यू इकोल क्या हो गया 60 यह कट गया ध्यान में ध्यान से देखिए 60 डिगरी अब नहीं कट आई इसका क्या हो गया वैल्यू 30 डिगरी ठीक है अब समझ में 60 कैसे आया अगर नहीं समझ मैं तो छोटा साम सौटकट में बता दें कि एक ट्रेंगल है यह 90 डिगरी हो गया और यह 30 डिगरी हो गया तो टूटल कितना होता है एक्सवस्ती होता है ना तो 90-30 यह कितना हो जागा 90-30 अब दोनों इकोल करने लिए बचा 60 तो हम लोगों को दोनों एंगल मिल यहां पर ऐसे आगे देखते हैं कि इजी है या टफ है चलिए एक्जांपल नंबर नंबर 8 को देखते हैं एक्जांपल नंबर 8 भी ठेखने में थोड़ा अजीब लग रहा हुआ लेकिन वह अजीब है नहीं कहें कि मैं तो सबको अजीब लगता है देखें ध्यान से यहां पर काफी इज है आप समझेंगे तो आपको केर करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा देखें साइन ए माइनस बी दे दिया है आपको कितना वन बाई टू ठीक है तो साइन ए माइनस बी को आप रहने दे ठीक है और वन बाई टू किसका वेली होता है साइन में तो साइन में जो होता है वो 30 डिगरी का होता है इसका मतलब दोनों साइन इक्वाल है यानिकि a-b बराबर क्या हो जाएगा यह जाएगा 30 डिगरी ऐसे जनरली काट कर भी बनाते हैं हम लोग ऐसे ठीक है तो a-b क्या हो जाएगा 30 डिगरी और इसका नाम देदी हम लोग 1 चेक है उसी तरह से हम लोग क्या ले लिए अब टेबल यह जाँ को समझ में आ जाएगा वो डिगरी और टेबल टेबल तो आंजर्ट नहीं खेंगा यह सिस्टी डिगरी ओगया 50 डिगरी अब क्या करेंगे कि 2-1 करेंगे एक्वेशन को 2-1 करेंगे तो solve कर लेते हैं A plus B equal to 60 और A minus B equal to 30 तो क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर add करेंगे add करने पर sign change होता है और subtract करने पर sign change होता है तो यहाँ रिखेंगे on adding तो यहाँ पर subtract ना करके add हो जाएगा तो add कर रहे हैं तो plus minus क्या होगा खत्म A plus A कितना हो गया 2A यहाँ पर 60 plus 30 90 डिग्री और यह दो से कितना बार में 45 टाइम में मतल कर दिया तो A कितना बार निकल गया 45 डिग्री यह निकल गया है आपका A अब हमको निकालना है क्या B तो B निकालना के लिए इसी में भी रख दो ना इसी में रख देते हैं हम लोग बी पुट इन 2 तो पुट करें क्या हो जाएगा यहाँ पे A plus 45 गरबड हो गया ना चलिए हम लोग क्या करते हैं एक को लिखते ना एक वेल्यू निकलाता ना तो एक को पुट करेंगे बी में एक पुट इन 2 यानि एक वेल्यू एक्वेशन नमबर 2 में रखने पड़ तो एक वेल्यू कितना है 45 है तो चलिए नो रखते हैं 45 प्लस B equal to 60 degree तो B equal to क्या होगा 60 minus 45 ठीक है तो B equal to क्या हो गया आपका 15 डिगरी तो B आ गया 15 और A आ गया कितना आपका 45 अब देखिए एंगल A और B के वेल्यू तो मिल गया हम लोग को लेकिन कुछ satisfaction भी बोला करने करें कि कुछ satisfy कीजिए तो देखिए A plus B को जोड़ेंगे तो 0 से बड़ा होगा तो जोड़ें A कितना है 45 और B कितना है 15 नहीं कि 45 प्लस 15 कितना हो गया 60 जीरोस तो बड़ा है ही इसके मतलब ये condition तो satisfy कर गया अब क्या है कि बोला कि A plus B जो है वो 90 से छोटा या बराबर होगा ठीक है तो जोड़ेंगे 45 प्लस 15 यानि 60 हो गया 45 और 15 कितना हो साथ हो गया ना तो साथ क्या है 90 से छोटा है कि बराबर है तो अल्रेडी छोटा है इसके मतलब ये जो पूरा जो condition दिया था वो satisfy कर गया एक कंडिशन और दिया था कि A greater than B तो A कितना था 45 B कितना है 15 तो A बड़ा होगा ना भाई B से तो आपको समझ में आ गया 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 ग कोश्चन एक्सरसाइज में भी है 8.2 में तो चलिए हम लोग देखेंगे लेकिन आज नहीं एक्सरसाइज जो 8.2 है हम लोग नेक्ट सीरीज में देखेंगे तब तक के लिए जय हिन जय भारत और पढ़ते रहें और अच्छा से नोर्स बनाते रहें